साल 2020 की शुरुआत में भारत सहित दुनिया भर में कोरोना महामारी ने अपना पैर पसारा था। कोरोना के कहर से लोग अभी तक उबरे नहीं हैं। भारत सहित पूरी दुनिया अभी भी कोरोना की मार झेल रही है। हालांकि अब स्थिति नियंत्रण में है। कोरोना मामलों में इस वक्त काफी कमी आई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना वायरस चीन के वुहान लैब से निकला था। इस बीच एक अमेरिकी स्टडी में खुलासा हुआ है कि कोरोना वायरस अभी भी पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ है और ये जानवरों के कुछ प्रजातियों में मौजूद है। वैज्ञानिकों का मानना है कि चमगादड़ों से पहली बार दिसंबर 2019 में कोविड वायरस मनुष्यों में ट्रांसमिटेड हुआ था। इसके बाद डेल्टा वायरस और omicron जैसे कई वेरिएंट विकसित हुए। इस बीच एक स्टडी में खुलासा हुआ है कि कोरोना वायरस अभी भी स्तनधारियों के बीच मौजूद है, जो काफी अत्यधिक संक्रामक है। अमेरिका के न्यूयॉर्क में रोचेस्टर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में एक भारतीय मूल के वैज्ञानिक सहित अन्य शोधकर्ताओं ने कंप्यूटर सिमुलेशन विकसित किया है, जो दिखाते हैं कि कोरोना वायरस अपने स्पाइक प्रोटीन का उपयोग चमगादड़ और मनुष्यों दोनों में मेजबान कोशिकाओं से खुद को जोड़ने के लिए करते हैं।